हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं LPL T20 का जो नाइन्थ मैच खेला जाएगा KF vs GG के बीच में, इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। पूरा वीडियो देखेंगे तो खुद से अपनी टीम बना पाएंगे, क्योंकि इस वीडियो में हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आपसे शेयर की जाएगी। बस आपको पूरा वीडियो ध्यान से देखना है। एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि इस वीडियो के बाद कोई भी फर्दर अपडेट आता है, आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसी न्यूज़ जो कि आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट हो सकती है, आपकी फैंटेसी विनिंग टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो वो सारी चीज़ें आपको टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दी जाती है। तो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है और बिल्कुल फ्री है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया है। पिच रिपोर्ट की बात करें, ओवरऑल अगर आप देखेंगे डोमेस्टिकली तो 155 का एवरेज स्कोर, इंटरनेशनली 173 का एवरेज स्कोर, यानी यहाँ से तो एक डिसेंट विकेट दिखता है बल्लेबाजी के लिए। अगर बल्लेबाज अच्छा खेले तो अच्छा भी कर सकता है। जो तीन मैचेज हुए हैं उसमें दो मुकाबले फर्स्ट बल्लेबाजी करने वाली टीम 201 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 169 का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, यानी यहाँ से भी अच्छा बल्लेबाजी विकेट दिखा। प्लस स्पिनर और पेसर्स ऑलमोस्ट न्यूट्रल सपोर्ट है, और जैसे जैसे मैचेस खेले जाते जाएंगे वैसे वैसे आप देखेंगे कि स्पिनर्स भी अच्छा का स्पिनर्स और ज़्यादा अच्छा कर रहे हैं, वैसे तो ठीक ही ठाक कर रहे हैं। जो तीन मैचेस हुए हैं ये आप देख सकते हैं, ये चीज़ हुआ है। लास्ट में एक मैच में 240 भी बन गया, जिसकी वजह से थोड़ा सा एवरेज स्कोर भी बढ़ गया। अदरवाइज ठीक ठाक स्कोरिंग हुआ है, ऐसा नहीं कि लो स्कोरिंग हुआ है, ठीक है। अब इससे पहले चार मैच जो खेले गए इस टूर्नामेंट से पहले उसमें भी देखेंगे तो इस मैच को छोड़ दो तो इस मैच में अच्छा स्कोरिंग हुआ है, इन बाकी के मैच में भी अच्छा स्कोरिंग हुआ है। बाकी पेसर स्पिनर्स वही न्यूट्रल सपोर्ट, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे तो, तो वही चीज़ मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये डिसेंट विकेट है, slight advantage for batsman, plus bowling department से डिसेंट सपोर्ट है, ऑलमोस्ट हर एक प्लेयर को एक साथ एक समान सपोर्ट है, ठीक है। अगर आप लोग लोएस्ट एंट्री फीस पे खेलना चाहते हैं, इंस्टेंट विड्रॉल लेना चाहते हैं, डेली गिव अवे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं, तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा Twelfth Man ऐप का, साइन अप कर सकते हैं। बेहद इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन है। एक लोग कह रहे थे कि गिव अवे कॉन्टेस्ट नहीं मिलता है, देखो भाई फुटबॉल के उसमें जाओगे तो आपको गिव अवे मिलेगा, ठीक है। उसमें जो भी वर्ल्ड कप चल रहा है, फीफा वर्ल्ड कप, उसमें आपको गिव अवे मिलेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे अप टू 300% का बोनस डिपॉजिट ऑफर भी चल रहा है। वो क्या है, देखो अगर आप लोग डिस्क्रिप्शन में साइन अप करते हैं, डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक है, तो इसमें से आप कोई भी अमाउंट ये जो डिपॉजिट करते हैं जो लिस्टेड है, तो आपको नीचे जो अमाउंट लिस्टेड है उसमें आपको वो बोनस मिलेगा। और ये फर्स्ट डिपॉजिट पे फ्लैट 300% बोनस, उसके बाद अगर आप इसके रिपीट करते हो तो ये बोनस 200% मिलेगा। और बोनस आपका यूज़ होगा क्योंकि यहाँ पे अप टू 20% तक बोनस आप यूज़ कर सकते हो। इवन स्मॉलर लीग्स में यहाँ पे 15 टू 20% तक बोनस यूज़ होता है, जो कि बहुत ज़्यादा है। और मैं नहीं देखता हूँ कि किसी भी फैंटेसी ऐप में इतना ज़्यादा बोनस यूज़ होता है। तो आप लोग साइन अप कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल अगर आप देखना चाहेंगे तो देखो यहाँ पर कैंडी ने तीनों में से तीनों जीते हैं, गले ग्लेडिएटर्स ने तीन में से एक जीता है, दो हारे हैं। इन इन टीम में सिर्फ राइट हैंडर से, इस टीम में भी ज़्यादातर राइट हैंडर्स ही है। तो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स यहाँ फैबियन अलन काम कर सकते हैं, यहाँ पे इमाद वसीम अच्छा खासा काम कर सकते हैं, ये चीज़ ध्यान देना। इसके अलावा KF की playing eleven with recent score की बात करें, जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, P Nissanka and the Fletcher, Wanindu Hasaranga, Fabian Allen, Carlos Brathwaite, Karunaratne, Isuru Udana, Zahoor Khan. But अभी करुणारत्ने बॉलिंग नहीं डाल रहे, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो पी निशांका ने अच्छा स्कोरिंग किया हुआ है अभी तक, एंड फ्लेचर ने अच्छा स्कोरिंग किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो फैबियन एलन ने लास्ट मैच में दो विकेट निकाला, उससे पहले भी दो विकेट निकाला हुआ है। आ, उसके बाद यहाँ पे ब्रेथवेट ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया हुआ है, जहूर खान ने ठीक परफॉर्मेंस किया है, सुदाना ने लास्ट मैच में दो विकेट निकाले। तो ये तो रिसेंट परफॉर्मेंस हो गया, इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देख लिए। अब इसमें से जो कामिंदु मेंडिस है इनका थोड़ा सा देखना है, इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया हुआ है, इंप्रेस किया हुआ है, बॉलिंग भी डाला लास्ट मैच में दो ओवर का, ठीक है। अब इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग डालता है और कितने ओवर की बॉलिंग डालता है। ओपनिंग बॉलिंग देखें तो कार्लोस ब्रेथवेट, जहूर खान, उदाना। और उसके बाद इनके बॉलिंग सेक्शन से जो कुछ अच्छे प्लेयर्स हैं जो पूरे अच्छे खासे ओवर डालेंगे वो एक वनिंदु हसरंगा ही हैं, बाकी कहना बहुत मुश्किल है। ये एलपीएल है, यहाँ ऐसे ही चल रहा है। यहाँ पे देखो जहूर खान के आ, वैसे तो जहूर खान को ओवर करना चाहिए पूरा का पूरा। उसके बाद ब्रेथवेट को अच्छा खासा ओवर मिल रहा था, लास्ट मैच में दो ही ओवर दिया। उदाना को कभी चार मिलता है तो कभी दो ही मिलता है, तो ये भी कंफर्म नहीं है। फैबियन एलन को कभी एक मिलता है, कभी दो, तो कभी पूरे चार मिलते हैं। तो ये थोड़ा सा एक रिस्की हो जाता है कि किसको ओवर मिलेगा, बट हाँ ये चीज़ है। कामिंदु मेंडिस ने लास्ट मैच में दो ओवर की बॉलिंग डाली, उससे पहले बॉलिंग नहीं डाली थी। तो ये जो बॉलर्स हैं जहूर खान, ब्रेथवेट, उदाना, हसरंगा, ये लोग अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे। बाकी के जो बॉलर्स हैं वो शेयर करते हुए दिखेंगे। करुणारत्ने बॉलिंग नहीं डाल रहे, वो जब से इंजर्ड हुए हैं, जब से बॉलिंग नहीं डाल रहे, इंजर्ड होकर फिट भी हो गए बट बॉलिंग नहीं डाल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद इनके जो प्लेयर वाइज स्टैट्स है वो देख सकते हो। हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। कोई भी न्यू प्लेयर खेलता है तो उसका स्टैट्स मैं आपको वैसे भी टेलीग्राम चैनल पे दे देता हूँ। आप लोग यहाँ पे हर एक प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हो जो येलो कलर से मेंशन है, it means कि वो अच्छा स्टैट्स रखते हैं। तो ये आपके आसानी के लिए, ताकि आपको पहचानने में आसानी हो किसका स्टैट्स अच्छा है, वो चीज़ मैंने आपको यहाँ पे जो है मेंशन कर दिया। अब जब हम टीम बनाएंगे फैंटेसी टीम, तो वहाँ पे स्टैट्स भी डिस्कस करेंगे, कौन सा प्लेयर सिचुएशन वाइज हमारे लिए अच्छा रहेगा वो भी डिस्कस करेंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पे आपको जल्दी जल्दी दिखा दे रहा हूँ अभी। अ, अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, साइन अप कर लीजिएगा, क्योंकि सॉरी <laughs> वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस के बाद वहीं पे आपको सारी अपडेट दे दी जाएगी, ठीक है, फाइनल टीम के साथ। जीजी की प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है कामिंदु, कुशल मेंडिस, इफ्तिकार अहमद, इमाद वसीम, वहाब रियाज, नुवन प्रदीप एंड तुषारा। बट एल उदारा ने लास्ट मैच में बहुत अच्छी बल्लेबाजी की, डाबरे ने भी अटैकिंग अंदाज में छत्तीस रन बनाए, इफ्तिकार अहमद ने दो विकेट लिया, वहाब रियाज ने दो विकेट लिया, नुवन प्रदीप ने दो विकेट लिया, एक प्रदीप एक विकेट थुसारा ने लिया। संदाकन जो कि विकेट टेकिंग बॉलर है, विकेटलेस गए, ठीक है। अब इसके अलावा इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है, कितने ओवर की बॉलिंग करता है वो देख लेते हैं। तो वहाब रियाज, नुवन प्रदीप, थुसारा पावर प्ले में, डेथ में भी यही तीन आपको दिखेंगे। अब इनकी टीम से जो चार चार ओवर की बॉलिंग करते हैं वो कौन कौन है, देखो वैसे देखा जाए तो वहाब रियाज, इमाद वसीम एंड थुसारा और यहाँ पे नुवन प्रदीप, ये चारों चार चार ओवर डालते हैं, बाकी किसी का कंफर्म नहीं है। इफ्तिकार अहमद ने शेयर किया संदाकन के साथ, बट एक चीज़ ध्यान रखना, संदाकन विकेट टेकिंग बॉलर है, अगर ये चार ओवर कर जाए, जैसे मैंने फर्स्ट एक मैच में जब वंडर से खेले थे तब मैंने उनको लिया था तो उन्होंने सिर्फ दो दो ओवर डाला और विकेट लेस गए। बट उसके अगले ही मैच में, अगले या उसके अगले मैच में, मतलब दो ही मैच में उन्होंने बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस किया। तो उसी प्रकार से वंडर से भी विकेट टेकिंग बॉलर थे, बट ओवर नहीं मिला। ऐसे ही इनके साथ भी हुआ, ओवर नहीं मिला, बट इनके टैलेंट को ये दिखाता नहीं है, ये अच्छे बॉलर है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। अब इनके भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सकते हो, हर एक प्लेयर का स्टैट्स आपको देखने मिल जाएगा। जो न्यू प्लेयर है उसका स्टैट्स मैंने, जो भी अच्छा, जो अच्छा स्टैट्स रखता है उसके प्लेयर को मैंने येलो कलर से मेंशन कर दिया है, ठीक है, आप देख सकते हो। जब हम टीम बनाएंगे तो वहाँ डिस्कस करेंगे ये, इसलिए मैं आपको यहाँ जल्दी जल्दी दिखा दे रहा हूँ। इसके बाद थोड़ा सा प्लेयर बैटल देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है। वैसे तो जो एक एक बार आउट हुए उससे कुछ कंक्लूजन निकलता नहीं है, बट यहाँ पे देखो पी निशांका को तुषारा ने छः गेंदों में दो बार आउट किया, तो पी निशांका को थोड़ा संभालना पड़ेगा। फ्लेचर को वहाब रियाज ने बारह गेंदों में दो बार, उसके बाद ब्रेथवेट को वहाब रियाज ने दो बार, इमाद वसीम को दो बार आउट किया है, इमाद वसीम ने दो बार आउट किया ब्रेथवेट को। फैबियन अलन को वहाब रियाज ने पच्चीस गेंदों में दो बार आउट किया हुआ है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ से तो देखो आजम खान को फैबियन अलन ने ग्यारह गेंदों में दो बार, इमाद वसीम को उताना ने उनचास उन, उन, उन्नीस गेंदों में तीन बार छब्बीस रन देकर। बाकी एक एक बार आउट हुए हैं जो प्लेयर्स, उनका कुछ कंक्लूजन निकलता नहीं है, इसलिए मैंने ज़्यादा बताया नहीं। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, ईजिली आपको विजिबल होगा। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। विकेट कीपिंग सेक्शन से स्टार्ट करते हैं। कुशल मेंडिस, एंड फ्लेचर और आजम खान, ये तीन ऑप्शन है, जिसमें से कुशल मेंडिस आपके लिए ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन रहेंगे। भले ये विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हो अपनी टीम से, बट ये प्लेयर ऐसे हैं जो कि कंसिस्टेंटली रन बनाने की क्षमता रखते हैं, थोड़े भरोसेमंद है। एंड फ्लेचर जस्ट इसके अपोजिट है, भरोसेमंद नहीं है, कंसिस्टेंट नहीं रहते हैं, बट जब भी पारी आती है वो एक इम्पैक्टफुल पारी रहती है। It means कि वो कम गेंदों में ज़्यादा रन बना के जाते हैं, जैसे कल गुरबाज ने बनाया और हमारी टीम की वाट लगाई, तो वैसे ही प्लेयर्स हैं ये, वैसे ही प्लेयर में से एक है ये। तो और एक चीज़ जो इनका प्लस पॉइंट है कि ये विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, तो वहाँ से भी पॉइंट्स आपको देंगे, तो इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है अपनी टीम में फ़िलहाल के लिए, क्योंकि अगर ये बीस तीस रन भी बना के आउट हो जाते हैं और एक आध कैचिंग स्टंपिंग भी कर लेते हैं तो अच्छे पॉइंट्स आ जाते हैं, इसलिए इनको लिया। आजम खान विकेट कीपिंग कर रहे हैं बट बल्ले से फॉर्म में नहीं है और लास्ट मैच में बैटिंग भी डिमोट हो गया, तो मैंने अभी के लिए छोड़ दिया है, बट आप ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो। पीएसएल में अच्छा खासा इन्होंने खेल दिखाया हुआ है। लास्ट लंका लास्ट सीजन जो लंका प्रीमियर लीग हुआ था उसमें भी ये चमके थे, बट अभी थोड़ा फॉर्म से जूझ रहे हैं, बट कभी भी ये अच्छा कर सकते हैं, इनमें एबिलिटी है, आप ट्राई करना चाहो तो रिस्क लेके ट्राई कर सकते हो। नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। बैटिंग सेक्शन से इफ्तिकार अहमद मस्ट पिक रहेंगे, बॉलिंग डालते हैं तो विकेट लेके चले जाते हैं और अदरवाइज बैटिंग से परफॉर्म कर देते हैं, मतलब कहीं ना कहीं से परफॉर्म करके दे दे रहे हैं, क्योंकि इनका रिसेंट फॉर्म अच्छा है। प्रीवियसली मैचेस में इन्होंने टी ट्वेंटी टी टेन खेल के आ रहे हैं, वहाँ अच्छा किया हुआ है। पी निशंका मैन इन फॉर्म है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये कंसिस्टेंट रहते हैं, बल्ले से रन आपको निकाल के देंगे देंगे, तो मस्ट पिक रहते हैं। थोड़ा अपने आप को स्टेबल करते हैं पहले, फिर पारी को बिल्डअप करते हैं एंड उसके बाद अटैकिंग भी होते हैं।
ये चीज़ है। एन फर्नांडो लास्ट मैच में डिमोट हुए तो उतना ज़्यादा सजेस्ट करूँगा नहीं। उसके बाद कामिंदु मेंडिस, ये टैलेंटेड प्लेयर है, रन्स भी बनाते हैं, लास्ट मैच में तो बॉलिंग भी मिल गई। एक चीज़ जो इनका खासियत है, off spin, leg spin, off spin और ऑर्थोडॉक्स दोनों डालते हैं। अगर सामने लेफ्ट हैंडर है तो ऑफ स्पिन डाल देंगे, अगर राइट हैंडर है तो ऑर्थोडॉक्स डाल देंगे। कुल मिला के ये एक अच्छे ऑलराउंडर है, बट बॉलिंग मिलेगा कि नहीं वो कहना बहुत मुश्किल है, इसलिए थोड़ा रिस्की भी रहता है। लेकिन एज अ बैटर देखो आप वन डाउन आ रहे हैं तो आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हो, इसलिए मैंने इनको लिया है। अब जो कुछ एक प्लेयर्स हैं जिनके बारे में थोड़ा जानना आपको ज़रूरी है, डाबरे, जिन्होंने इंप्रेस किया लास्ट मैच में अटैकिंग बल्लेबाजी की, बट अटैकिंग बल्लेबाजों का ये एक रिस्क रहता है कि वो पावर प्ले में भी आउट हो सकते हैं ओपनिंग करने आते तो, इसलिए ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। ए बंदारा ये टैलेंटेड प्लेयर है, इनके ऊपर आप रिस्क ले सकते हैं, टू डाउन थ्री डाउन तक आ सकते हैं बल्लेबाजी करने, कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते हैं। बट वही है कि एक मैच में अभी जो है एक मैच में अच्छा स्कोरिंग किया हुआ है, बाकी मैच में थोड़ा सा दिक्कत रहा है इनके ऊपर, तो अभी के लिए मैंने नहीं लिया, बट आप इनके ऊपर रिस्क ले सकते हैं, ये क्वालिटी प्लेयर है। एल उदारा, इन्होंने इंप्रेस किया, ये ओपन भी कर चुके हैं डोमेस्टिक लीग्स में, और यहाँ पे लास्ट मैच में पैंतालीस रन की पारी खेली, तो ये एक टैलेंटेड प्लेयर हैं, आप इंप्रेस भी किया लास्ट मैच में, फोर्टी प्लस का स्कोरिंग किया। तो बट वही है कि हम सबको तो नहीं ले पाएंगे, जैसे बंदारा को छोड़ा वो भी टैलेंटेड है, तो ऐसे ही उदारा को भी मैंने हमें छोड़ना पड़ा है। बट मैं जिस इसलिए बता रहा हूँ ताकि अगर आप मिनी जी एल जी एल खेल रहे हैं तो इनको ट्राई कर सकते हैं, नीचे कोई और उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन में ब्रेथवेट मस्ट है पिक, लास्ट मैच में भले दो ओवर मिले, बट ये एक आ, देखो इम्पैक्ट वाले प्लेयर है, इम्पैक्ट वाले प्लेयर इन the sense कि बैटिंग से बॉलिंग से कहीं से भी परफॉर्म करके दे सकते हो और ताबड़तोड़ बैटिंग से एनी टाइम प्रमोट हो सकते हैं और अच्छा खासा बल्लेबाजी कर सकते हैं, टी टेन में अच्छी फॉर्म में थे। बॉलिंग से कभी भी गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं, उतने कंसिस्टेंट नहीं रहते हैं विकेट निकालने के मामले में, बट कभी भी गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं, तो इनको आप जरूर टीम में रखना। Imad Wasim left arm orthodox के सामने राइट हैंडर्स अधिक हैं, इस मैच में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, प्लस बल्लेबाजी से भी हिट लगा सकते हैं, तो ये चीज़ है। बाकी हसरंगा विकेट टेकिंग बॉलर है, मस्ट है पिक, और यहाँ तो बैटिंग भी अच्छा खासा पोजीशन पे करने आ रहे हैं मिडल ऑर्डर में, तो मस्ट है पिक कप्तानी मटेरियल। करुणारत्ने इंजरी हुई थी जब से बॉलिंग नहीं डाल रहे हैं अभी के लिए, एज अ बैटर ही खेल रहे हैं, बट बॉलिंग डाल सकते हैं कभी भी, बट अभी के लिए नहीं लिया, रिस्की रहेगा, बॉलिंग डालेंगे कि नहीं कंफर्म नहीं है, नीचे उतना अच्छा ऑप्शन कोई है नहीं। फाइनल अपडेट आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया है, तो जल्दी से जाइए और जुड़ जाइए। उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से बात करते हैं। Fabian Allen left arm orthodox small league के एक अच्छे पिक, बट मैं इनको हमेशा सजेस्ट करता हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट प्लेयर भी हैं, बट प्रॉब्लम ये रहता है कि बॉलिंग सेक्शन में लॉट्स ऑफ अच्छे बॉलर्स हैं जिनको हम नहीं ले पाए, सबको नहीं ले पाएंगे, तो मुझे फैबियन एलन को छोड़ना पड़ा है। मैंने वैसे बॉलर्स को कंसीडर ज़्यादा किया है जो चार चार ओवर पूरे करें, बट फैबियन एलन कभी दो ओवर, कभी एक ओवर, कभी पूरे चार ओवर ऐसा कर रहे हैं, लेकिन जब भी इन्होंने बॉलिंग की है विकेट निकाला है, तो आप इनको लेके जा सकते हो। और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स भी है, बट बल्लेबाजी से भी कुछ रन बना के दे सकते हैं। ऑलराउंडर है ये, बॉलिंग सेक्शन में दिए हुए, बट ऑलराउंडर है। और एलपीएल का भरोसा नहीं है, क्या पता फिर से चार ओवर मिल जाए। सेकंड इनिंग में अगर इनकी टीम बॉलिंग डाले तो एक लॉजिक भी रहेगा, आप इनको ले सकते हो। मैंने नुवन प्रदीप को लिया है, विकेट टेकिंग बॉलर है, थोड़े एक्सपेंसिव साबित हो लास्ट मैच में, बट उससे पहले अच्छी गेंदबाजी की। थुसारा को लिया हुआ है, अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करेगी तो ये दोनों डेथ में आते हैं और वहाब रियाज भी डेथ में आते हैं, ये तीनों ही आते हैं ऑलमोस्ट, तो इन तीनों को लेना ज़रूरी हो जाएगा। बट अगर वैसे थुसारा की जगह वहाब रियाज को आप ले सकते हो, ठीक है। तो वहाब रियाज थोड़े ज़्यादा इम्पैक्टफुल रहेंगे, फॉर्म में है टी टेन से ही, तो इनको भी लिया, मतलब इनको आप ले सकते हो थुसारा की जगह पे, ठीक है। अब मतलब इन तीनों को फर्स्ट बॉलिंग में तो ले लेना, बट अभी के लिए जो अगर कोई भी, अगर इनकी टीम सेकंड बॉलिंग करती है तो इन दोनों में से कोई एक को ले सकते हो आप। मैंने थुसारा को लिया हुआ है फिलहाल के लिए। इसरू दाना फर्स्ट इनिंग के गेंदबाजी में दथ में आ सकते हैं, वहाँ विकेट ले जाते हैं। ये थोड़े से पिट्टू बॉलर हैं जो पिटते रहते हैं, जो एक्सपेंसिव साबित होते रहते हैं, बट दथ में आने के कारण उनको विकेट मिल जाता है, ठीक है। थोड़े से रन्स बना लेते हैं, बट वही है कि अभी इतना ज़्यादा बैटिंग से भी कुछ कमाल किया नहीं है। जहूर खान अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे तो मस्ट पिक रहेंगे, दथ में आते हैं। और यूएई की तरफ से एक मेन तेज गेंदबाज है जो दथ में आते हैं। एल संदाकन के ओवर कट गया, अदरवाइज ये विकेट टेकिंग बॉलर है, ध्यान रखना, ट्रंप पिक के तौर पर ट्राई कर सकते हो। नीचे कोई और इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। अब यहाँ पे वहाब रियाज में और एन थुसारा में, फैबियन अलन में ये आपको चॉइस करना है, ठीक है। अगर जहूर खान की टीम फर्स्ट बॉलिंग नहीं डाल रही है तो फैबियन अलन को हम ले लेंगे और एन थुसारा की जगह then Wahab रियाज को ले लेंगे। ये चीज़ आप कर सकते हो, ये चीज़ें मैं भी करूँगा टॉस के बाद। तो जो टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी वनिंदु हसरंगा, वाइस कप्तानी मैंने फिर से ब्रेथवेट को दी है। आप इमाद वसीम या इफ्तिकार अहमद को भी दे सकते हो, बट सामने राइट हैंडर से तो मैं इफ्तिकार अहमद से ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ बॉलिंग से, बट हाँ बैटिंग से फर्स्ट बैटिंग है तो आप इनको कर सकते हो क्योंकि प्रमोशन हो सकता है। ग्रैंड लीग में Fletcher, Kamindu Mendis, Kusal Mendis, P Nissanka, even small league में भी पी निशांका को आप बना सकते हो वाइस कैप्टन, ठीक है। तो ये ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस हो गए। थोड़े ट्रंप पिक्स के तौर पे कौन से वो प्लेयर्स हैं जो हमारे लिए अच्छा हो सकते हैं, वो है आजम खान, एल संदाकन, एलुदारा, करुणारत्ने, इसरू दाना, जहूर खान। सबके बारे में आपको डिटेल में बताया है कौन कब क्यों कैसे किस सिचुएशन में किसके जगह पे हमारे लिए बेटर रहेगा, और उसके अकॉर्डिंग आप इनको जीएल में रोटेट कर सकते हो, जो मेरा सजेशन रहता है। अदरवाइज जो थोड़े रिस्क टेकर है स्मॉल लीग में भी इनको रोटेट कर सकते हो इन प्लेयर्स को, ठीक है। तो वो आपका रिस्क रहेगा। लेकिन इस टीम में कुछ भी चेंज होगा आफ्टर टॉस तो वह मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करूँगा बिल्कुल फ्री में। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना मत भूलना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक दे दिया गया है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो से कुछ भी सीखा हो तो एक लाइक जरूर करना, क्योंकि ये चीज़ें हमें बहुत मोटिवेट करती है। Thank you so much ये वीडियो वॉच करने के लिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।